नमस्कार, मैं नेहा तिवारी और आप देख रहे हैं Baten UP Ki. दिल्ली से मेरठ के बीच लगभग बयासी किलोमीटर की दूरी है। दिल्ली की घनी आबादी वाले एरिया से होते हुए आप यूपी के मेरठ तक पहुंचते हैं। राष्ट्रीय राजधानी के पास होने के नाते ये शहर तमाम संभावनाएं अपने साथ लिए हुए है और इसी को ध्यान में रखते हुए बयासी किलोमीटर लंबे दिल्ली-मेरठ कॉरिडोर पर काम तेज हो चुका है। आपने समाचार पत्रों में देखा होगा कि Delhi Meerut regional rail transit system route पर काम चल रहा है। इसी regional rapid transit system corridor के पहले चरण की शुरुआत 2023 में प्रस्तावित है। वहीं पूरे कॉरिडोर को जनता के लिए 2025 से खोलने का लक्ष्य रखा गया है। देखा जाए तो इस बयासी किलोमीटर लंबी परियोजना का करीब अड़सठ किलोमीटर का हिस्सा यूपी में है और यूपी सरकार ने अपने बजट में इस प्रोजेक्ट के लिए 1326 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। Saraikale Khan, नई अशोकनगर होते हुए ये रूट यूपी के Anandvihar, Sahibabad और Ghaziabad होते हुए मेरठ के Modipuram तक बनाया जा रहा है। इसके लिए जो रेल मार्ग बन रहा है उसमें ट्रेन दिल्ली से मेरठ तक का सफर एलिवेटेड railway track या फिर underground railway track के जरिए पूरा करेगी। underground railway track, जैसा कि नाम से ही जाहिर हो रहा है कि कुछ जगहों पर ये सफर सुरंग के बीच से होगा, पर एलिवेटेड railway track को समझने में हो सकता है आपको संशय हो। इसलिए आपको बता दें कि एलिवेटेड railway track एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें railway track के लिए सड़क के ऊपर से एक एलिवेटेड संरचना का इस्तेमाल किया जाता है। एलिवेटेड railway track आमतौर पर भीड़ भाड़ वाले इलाके या शहरी क्षेत्रों में बनाए जाते हैं। साथ ही जहां कई रेलवे क्रॉसिंग, लंबे सड़क जामों के कारण दुर्घटनाएं होती हैं, वहां पर भी एलिवेटेड संरचना का इस्तेमाल किया जाता है। इसी Delhi Meerut regional rail transit system के लिए बन रहा एलिवेटेड railway track हमारे Ghaziabad में अब सबसे ऊंचा बनने जा रहा है। स्टेशन का प्लेटफॉर्म जमीन से लगभग 24 मीटर ऊंचा होगा। इसका निर्माण Ghaziabad के मेरठ तिराहे पर किया जा रहा है। इसे मौजूदा दिल्ली मेट्रो स्टेशन और Ghaziabad के बस अड्डे के साथ ही जोड़ा जाएगा। बताया जा रहा है कि Sahibabad से दुहाई के बीच 17 किलोमीटर का प्राथमिक खंड 2023 तक और 2025 तक दिल्ली से मेरठ तक पूरे कॉरिडोर के शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है। रैपिड ट्रांजिट सिस्टम गलियारे में चलने वाली ट्रेनों की स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक निर्धारित की जा रही है। साथ ही इसमें हर 5 से 10 मिनट में रेल ट्रेन सर्विस मिलेगी। इसके लिए 6 कोच के 30 ट्रेनों के सेट तैयार किए जा रहे हैं। आपको बताते चले कि रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को हवाई अड्डे, रेलवे स्टेशनों, अंतर्राज्यीय bus terminal, Delhi metro station से भी जोड़ने की योजना है। पहले फेज में सभी 3 कॉरिडोर Saraikale Khan में मिलेंगे और इंटर ऑपरेबल होंगे। इससे यात्रियों को बिना ट्रेन बदले एक से दूसरे कॉरिडोर तक यात्रा करने की सुविधा मिलेगी। बयासी दशमलव एक पाँच किलोमीटर लंबे इस प्रोजेक्ट का अड़सठ दशमलव शून्य तीन किलोमीटर हिस्सा एलिवेटेड होगा, जबकि चौदह दशमलव एक दो किलोमीटर हिस्सा underground होगा। Ghaziabad Rapid Rail Station की ये भी होंगी विशेषताएं। सबसे पहली विशेषता, तीन एंट्री व एग्जिट गेट होंगे, जिसमें से दो दिल्ली से मेरठ की ओर जाने वाले मार्ग पर है, जबकि तीसरा दूसरी तरफ खुलेगा, जिसमें यात्रियों को आने जाने की सुविधा दोनों तरफ से रहेगी। वहीं यात्रियों की आवाजाही के लिए Rapid Rail Station को फुट ओवर ब्रिज से जोड़ा जाएगा, जो एस्केलेटर और लिफ्ट की सुविधा से युक्त होंगे, ताकि बुजुर्ग और दिव्यांगजन भी आ जा सके। प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर दो एस्केलेटर, तीन सीढ़ियां और यात्रियों की सुविधा के लिए एक लिफ्ट होगी। यात्रियों की सुविधा के लिए सभी प्लेटफॉर्म पर ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म स्क्रीन डोर्स उपलब्ध होंगे। Rapid Rail Station की लिफ्टों में स्ट्रेचर लाने से ले जाने तक की जगह-जगह क्षमता होगी, जो आपातकालीन चिकित्सीय स्थिति के दौरान फायदेमंद होगी। यही नहीं, सीसीटीवी की निगरानी भी रहेगी। यही नहीं, समय की जानकारी के लिए यात्री सूचना डिस्प्ले बोर्ड और आसपास के प्रमुख स्थानों को दर्शाने वाले सिस्टम मैप शामिल होंगे। टिकट vending machine, सुरक्षा जांच, अग्निशामक प्रणाली, खुदरा दुकान, snack vending machine और washroom आदि जैसी सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। स्टेशन की छत पर हरित ऊर्जा के उपयोग के लिए सोलर पैनल लगाए जाएंगे। पर्यावरण सुरक्षित रखने पर विशेष जोर रहेगा। रैपिड रेल कई मामलों में देश की सबसे अनोखी परियोजना के रूप में जानी जाएगी, क्योंकि रैपिड रेल कॉरिडोर में महिला शक्ति का भी योगदान रहेगा। कॉरिडोर के सबसे अहम कार्य भूमिगत सुरंग बनाने के लिए सहायक अभियंता निमिषा सिंह को जिम्मेदारी सौंपी गई है। निमिषा पहली महिला सिविल इंजीनियरिंग है जिन्हें tunnel technology की फील्ड की समझ है। और अब आपसे एक सवाल, tunnel technology की फील्ड की समझ रखने वाली पहली महिला सिविल इंजीनियर कौन है? इस सवाल का जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अब आपसे एक ज़रूरी बात, अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक ज़रूर करें। अगर इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना कतई ना भूलें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। देखते रहें Baten UP Ki. नमस्कार।